सो वेल गाइज, ये तो हम सारे ही लोग जानते हैं कि पिछले कुछ टाइम से लेबल्स काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव हो चुके हैं और वो नए फ्रेश टैलेंटेड आर्टिस्ट को साइन कर रहे हैं, उनके साथ काम कर रहे हैं, उनके साथ नया म्यूज़िक लॉन्च कर रहे हैं। बट सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि इन लेबल्स को किस तरह से इन नए आर्टिस्ट के बारे में पता चलता है, किस तरह से वो इन नए टैलेंटेड आर्टिस्ट को आइडेंटिफाई करते हैं। क्योंकि मैं पिछले दस साल से काम कर रहा हूँ दो इंटरनेशनल लेबल्स के साथ, तो I thought कि क्यों ना मैं अपना एक्सपीरियंस, अपनी नॉलेज आपके साथ शेयर करूं ऑन this topic. तो आज हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से एक लेबल अपकमिंग आर्टिस्ट को आइडेंटिफाई करता है। It's your boy Sultan, you are watching No Hip Hop, so let's start rolling with this one. So well guys, इस चीज़ को तो हम सारे ही लोग अग्री करते हैं कि काफ़ी नए लेबल्स और मेजर लेबल्स भी नए आर्टिस्ट पे, फ्रेश आर्टिस्ट पे काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा उनको चांसेस दे रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज़ दे रहे हैं कि उनके साथ मिलके वो नए सॉन्ग्स को लॉन्च कर सके। तो अब आपको सबसे पहले ये समझना है कि वो कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं, वो कौन से फैक्टर्स हैं जो डिसाइड करते हैं कि एक लेबल किसी नए आर्टिस्ट के साथ काम कैसे करेगा, किस तरह से वो उस फ्रेश आर्टिस्ट को आइडेंटिफाई करेगा। तो ये समझना आपके लिए एज एन अपकमिंग आर्टिस्ट काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। सो गाइस, अभी तक ट्रेंड क्या था? ट्रेंड ये था कि म्यूज़िक डायरेक्टर्स नए टैलेंटेड आर्टिस्ट को डिस्कवर करते थे, एक्सप्लोर करते थे और उनको चांस देते थे और उसके बाद उन आर्टिस्टों के सॉन्ग लॉन्च होते थे। बट उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें चेंज होने लगी और काफ़ी हद तक ऑडिशंस और रियलिटी शोज़ के थ्रू भी काफ़ी सारे आर्टिस्ट को डिस्कवर किया गया जो कि बाद में इंडिया के सबसे बड़े सुपरस्टार्स बने। बट this is 2021 और अब सारी ही डायनामिक्स चेंज हो चुकी है और अब काफ़ी हद तक लेबल इंडिपेंडेंटली खुद के ए एंड आर मैनेजर्स के थ्रू इंडस्ट्री को एनालाइज करते हैं, मार्केट को एनालाइज करते हैं और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के थ्रू अपने नए फ्रेश टैलेंटेड आर्टिस्ट को साइन करते हैं। तो कौन से वो प्लेटफॉर्म जान लेते हैं इस वीडियो में। सो वेल गाइज, मैं पिछले 10 साल से ए एंड आर मैनेजर हूँ दो इंटरनेशनल म्यूज़िक लेबल्स के साथ और अब चीज़ें काफ़ी चेंज हो चुकी है। जो सबसे ज़्यादा केयरफुली आपको as an A and R person decide करनी होती है लेबल के लिए, वो ये होती है कि फ्रेश आर्टिस्ट जिसको भी आप साइन करने वाले हो उसकी पॉपुलैरिटी कितनी है, उसका टैलेंट कितना इंटरेस्टिंग है, वो कितना यूनिक म्यूज़िक डेवलप कर रहा है और किस तरह से वो क्रिएटिवली अपने प्रोडक्ट को रेडी कर रहा है। तो अब जब से शॉर्ट वीडियो फॉर्मेट्स जैसे कि टिकटॉक, रील्स, यूट्यूब शॉर्ट्स आए हैं, उसके बाद से काफ़ी सारे डायनामिक्स चेंज हो चुके हैं नए आर्टिस्ट को एक्सप्लोर करने में। अगर आप एक नॉर्मल म्यूज़िक लवर भी है तो आपने भी ऐसे बहुत सारे गाने नए सुने होंगे जो कि ज़्यादा वेल नोन आर्टिस्ट के नहीं होंगे, बट आपने सुने होंगे ऑन this platform. जब तक टिकटॉक इंडिया में था तो ऐसे बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जिनका करियर एस्टेब्लिश हुआ है प्रॉपर टिकटॉक की वजह से। टिकटॉक पर जिन्होंने अपने अपने कंटेंट को जब वहाँ पर उन्होंने प्रमोट किया।
साथ ही साथ हाल फिलहाल में अगर हम बात करें तो ऐसे बहुत सारे टैलेंटेड आर्टिस्ट आपको देखने को मिले जो कि रील्स पे काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए जिनके गाने, और बाद में उनको मेजर लेबल्स ने अपने साथ काम करने के लिए साइन भी किया है। तो गाइस अगर आप एक आर्टिस्ट हो तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और स्पेशली शॉर्ट वीडियो फॉर्मेट्स पे अपने म्यूज़िक को आप डालते रहें, प्रमोट करते रहें। You never know कि आपका कौन सा गाना किस दिन एक बड़ा वायरल हिट बन सकता है और आप लेबल की नोटिस में आ सकते हो और आपके पास भी एक अच्छी डील आ सकती है। गाइस जो दूसरा इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है जहां पर ए एंड आर मैनेजर्स ध्यान देते हैं वो है आपके म्यूज़िक चार्ट्स। और अगर हम म्यूज़िक चार्ट्स की बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्पॉटिफाई का टॉप 200 म्यूज़िक चार्ट जो हर रोज़ अपडेट होता है और वीकली बेसिस पे भी आप इसको ट्रैक कर सकते हैं। इस चार्ट में आपको ऐसे बहुत सारे गाने मिल जाएंगे, ऐसे बहुत सारे नए टैलेंटेड आर्टिस्ट के गाने मिल जाएंगे कि जिनको हम नॉर्मली नहीं जानते, बट यस ये वो आर्टिस्ट है जिनको उनकी ऑडियंस काफ़ी ज़्यादा प्यार दे रही है, काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट कर रही है। और किसी भी लेवल के एंड आर एग्जीक्यूटिव के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि टॉप 200 की जो लिस्ट होती है स्पॉटिफाई की और बाकी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स की भी लिस्ट होती है। हर एक जितने भी हमारे स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म है उनके अपनी खुद की एक वीकली चार्ट्स की लिस्ट होती है, टॉप हंड्रेड टॉप 200 लिस्ट होती है, जहां पर आप जाकर अपने सॉन्ग्स को पुश कर सकते हैं। जब आपके सॉन्ग्स के साथ आपको काफ़ी ज़्यादा प्यार आपके ऑडियंस देती है तो ऑटोमेटिकली वो सॉन्ग फिर चार्ट्स में आते हैं और चार्ट्स को देखकर ही उसको एनालाइज करके ही एंड आर लेबल्स आपको अप्रोच करते हैं और वो आपके साथ काम करने के लिए रेडी होते हैं। तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपको अपने सॉन्ग्स को अच्छे से पुश करना है on streaming site so that कि it comes into the charts. और गाइज इसके अलावा जो नेक्स्ट इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म है वो है यूट्यूब ट्रेंडिंग सेक्शन। आपने काफ़ी सारे वीडियोस देखे होंगे। यूट्यूब जब आप खोलते हैं तो आपके होम पेज पे आप एक्सप्लोर करते हो तो वहाँ पे ट्रेंडिंग सेक्शन में, म्यूज़िक ट्रेंडिंग सेक्शन में आपको ऐसे बहुत सारे इंटरेस्टिंग म्यूज़िक वीडियोस देखने को मिलते हैं जहाँ पे कि आर्टिस्ट आप शायद नहीं जानते हो बट उसका म्यूज़िक आपको अच्छा लगता है और क्योंकि वो आपके अलावा बाकी लोगों को भी अच्छा लग रहा है इसलिए वो म्यूज़िक ट्रेंड्स बोर्ड में आ जाता है और यूट्यूब उसे और पुश करता है क्योंकि वो कंटेंट अच्छा है। तो वो भी एक इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म हो सकता है जिसके थ्रू लेबल्स अपने पोटेंशियल आर्टिस्ट को आइडेंटिफाई करते हैं। और एज एन आर्टिस्ट आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपके यूट्यूब पे जब आप अपने सॉन्ग्स को लॉन्च करें तो एंगेजमेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आपका प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव होना चाहिए ताकि वो ट्रेंड्स में आ सके और इवेंचुअली आपको लव अफेक्शन तो मिले ही मिले ऑडियंस का, साथ ही साथ आपको लेवल डील भी मिले। गाइस इसके अलावा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो पर्सनली जो एंड आर मैनेजर्स देखते हैं वो देखते हैं किसी भी आर्टिस्ट का मंथली लिसनर जो उसका बेस होता है वो कितना है। सावन की आप बात करो, स्पॉटिफाई की बात करो, गाना की बात करो, वहाँ पर आपको हर एक आर्टिस्ट के मंथली लिसनर डिटेल्स आपको मिल जाती है, आपको उसके फॉलोअर्स मिल जाते हैं और ये सफिशेंट होते हैं किसी भी लेबल को ये समझने के लिए या ये इंडिकेट करने के लिए कि इस आर्टिस्ट का कितना पोटेंशियल है, तो कोशिश ये भी आपको करनी है कि आपको अपने मंथली लिसनर्स के ऊपर फोकस करना है, मंथली लिसनर्स को आपको बढ़ाना है, सो दैट कि आपके सॉन्ग जब लॉन्च हो तो आप भी लेबल के नोटिस में ईजिली आ सको। गाइज इसके अलावा ऐसे बहुत सारे पब्लिकेशंस हैं, इसके अलावा ऐसे बहुत सारी मैगजीन्स हैं, न्यूज़पेपर्स हैं जहाँ पर कि आर्टिकल्स आते हैं ऑन आर्टिस्ट। ये आर्टिकल्स पेड आर्टिकल्स भी हो सकते हैं और ऑर्गेनिक आर्टिकल्स भी हो सकते हैं। ऐसे बहुत सारे आर्टिस्ट के आपने एड्स देखे होंगे मैगजीन्स में, उनके ऊपर आर्टिकल्स देखे होंगे। स्पेशली अगर हम बात करते हैं premium magazines like Rolling Stones, तो वहाँ पर काफ़ी सारे आर्टिस्ट के, काफ़ी सारे म्यूजिशियंस के आर्टिकल्स आते हैं, वहाँ पर उनके म्यूज़िक के बारे में बात की जाती है। उससे भी इंडस्ट्री में, क्योंकि इंडस्ट्री के लोग इस तरह के मैगजीन्स को, इस तरह के पब्लिकेशंस को ज़रूर चेकआउट करते हैं, तो वहाँ से भी जो आर्टिस्ट है वो आइडेंटिफाई होते हैं, नोटिस में आते हैं इंडस्ट्री के, तो वो आपको एक अपॉर्चुनिटी है जहाँ पर आपको ध्यान देना है। अगर किसी भी तरह का कोलैबोरेशन, किसी भी तरह का इंटरव्यू का आपको कभी भी कॉल आता है इस तरह के किसी पब्लिकेशन से, तो उसको ना नहीं करना है और आपको अपने सॉन्ग के बारे में एक जो आर्टिकल देना है, जो अपनी स्टोरी बतानी है, आप वो ज़रूर करें, सो दैट कि आप की जो स्टोरी है वो इंडस्ट्री तक पहुंच सके, लेबल्स तक पहुंच सके और उनके एंड रिप्रेजेंटेटिव तक भी पहुंच सके। गाइज इसके अलावा जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है ब्रांड। जैसे बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जो आपने देखे होंगे कि काफ़ी सारे ब्रांड्स के साथ काम करते हैं, कोलेबरेट करते हैं, उनके लिए फीचर सॉन्ग्स बनाते हैं, उनके साथ काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ करते हैं, गिग्स करते हैं उनके साथ, उनके साथ कॉन्सर्ट्स करते हैं। तो अगर आप इन तरह के आर्टिस्टों को देखते हैं तो आप एक चीज़ ध्यान देखेंगे कि इस तरह की जो डील्स होती है, इस तरह का जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, उसके ऊपर पूरी इंडस्ट्री की नज़र होती है और सारे उनको ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, इंक्लूडिंग लेबल्स। और जब लेबल्स ऐसे आर्टिस्टों के ऊपर अपना फोकस लेकर जाते हैं तो उन्हें ये ज़रूर पता होता है कि अगर कोई भी ब्रांड किसी भी आर्टिस्ट के साथ कोई कोलेब्रेशन कर रहा है, किसी तरह की कोई डील कर रहा है, तो वो प्रॉपर एक मार्केट रिसर्च करके ही आए हैं। दैट मीन्स कि क्रेडिबिलिटी ऑफ आर्टिस्ट वहाँ पर बढ़ जाती है और लेबर का जो रिस्क होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो अगर आपके पास भी इस तरह की कोई ब्रांड डील्स आती है, कोलेब्रेशंस के लिए आती है, तो ज़रूर आपको वो अप्रूव करनी है, आपको उनके साथ काम करना है। यू नेवर नो कि कब आपको कोई भी ब्रांड डील किसी अच्छे मुकाम तक लेकर जा सकती है, आपके काम को नोटिस में लेकर आ सकती है इंडस्ट्री के। सो वेल गाइज, ये सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके बारे में पर्सनली मैं खुद भी एक्सप्लोर करता हूँ और जो मुझे लगता है कि एक अपकमिंग आर्टिस्ट को पता होना ज़रूरी है। तो आई थॉट कि क्यों ना मैं ये सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँ। इसके अलावा भी अगर आपके पास एज एन आर्टिस्ट कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो you can always ask me in the comment section. I would love to reply to them all. अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए। एक ऐसे आर्टिस्ट के साथ ज़रूर शेयर कीजिए जिसको इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो सकती है। I think that's all for today's episode. It's your boy Sultan signing off today. I will see you in the next week, next episode of No Hip Hop. Till then, lots of love and peace.